दोस्तों आईपीएल 2024 में आज का ब्लॉकबस्टर मैच दिल्ली कैपिटल्स और कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम के बीच में खेला गया था और इस मैच के खत्म होने के बाद आईपीएल 2024 के पॉइंट टेबल में जबरदस्त बदलाव देखने को मिला। तो आज के इस वीडियो में हम आपको आईपीएल 2024 का नया पॉइंट टेबल बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि यहाँ पर से किस टीम को प्लेऑफ में जाने के लिए कम से कम कितना मैच जीतना पड़ेगा। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप लोग आईपीएल के किसी भी मैच का 100% एक्यूरेसी के साथ टॉस और मैच का प्रेडिक्शन जानना चाहते हैं तो टोनी भाई के साथ कॉन्टैक्ट करें। उनका सभी डिटेल्स आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर दिख पा रहा होगा और इस वीडियो के कमेंट में मिल जाएगा। पूरे आईपीएल में इनका प्रेडिक्शन सबसे कमाल का है, तो एक बार इनके साथ कांटेक्ट जरूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आईपीएल 2024 का नया पॉइंट टेबल बता देते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि आईपीएल 2024 में आज का सुपरहिट मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला गया था और इस मैच के खत्म होने के बाद आईपीएल 2024 के पॉइंट टेबल में जबरदस्त बदलाव देखने को मिला। तो आइए बात करते हैं आईपीएल 2024 के नए पॉइंट टेबल के बारे में। तो पॉइंट टेबल में 10वें स्थान पे है 5 बार की चैंपियन यानी कि हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली मुंबई इंडियंस की टीम और मुंबई इंडियंस ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल 3 मैच खेले और बैक टू बैक 3 के तीनों मैचों में मुंबई इंडियंस की टीम को करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा। तो अभी मुंबई इंडियंस की टीम टोटल 3 में से 3 मैच हारने के चलते 0 अंक के साथ पॉइंट टेबल में सबसे नीचे यानी कि बॉटम पे मौजूद है और मुंबई इंडियंस का नेट रन रेट माइनस एक दशमलव चार दो तीन है। और यहां पर से मुंबई इंडियंस को अगर प्ले ऑफ में जाना है तो बचे हुए 11 में से कम से कम 8 मैचों को जीतना पड़ेगा, तभी मुंबई की टीम प्ले ऑफ में जा पाएगी। इसके बाद पॉइंट टेबल में 9वें स्थान पे है आईपीएल इतिहास की सबसे मोस्ट पॉपुलर टीम और फाफ डु प्लेसिस की कप्तानी वाली यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम और आरसीबी ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल 4 मैच खेले, जहां पे सिर्फ और सिर्फ एक मैच में ही रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को जीत मिला और बाद बाकी तीन मैचों में आरसीबी टीम को करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा। तो अभी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम टोटल चार में से एक मैच जीतने और तीन मैच हारने के चलते दो अंकों के साथ पॉइंट टेबल में नौवें पायदान पे है और आरसीबी टीम का net run rate minus zero दशमलव आठ सात छः है और ये टीम अगला मैच राजस्थान रॉयल्स के साथ खेलेगी, जहां पे आरसीबी को यहां पर से प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए दस में से कम से कम सात मैच को जीतना पड़ेगा, तभी आरसीबी प्लेऑफ में जा पाएगी। इसके बाद पॉइंट टेबल में आठवें स्थान पे है शिखर धवन की कप्तानी वाली यानी कि पंजाब किंग्स की टीम और पंजाब किंग्स ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल तीन मैचों में पार्टिसिपेट किया, जहां पे सिर्फ और सिर्फ एक मैच में पंजाब किंग्स की टीम को जीत मिला और उसके बाद पिछले दो मैचों में back to back Punjab Kings की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो अभी पंजाब किंग्स की टीम टोटल तीन में से एक मैच जीतने और दो मैच हारने के चलते दो अंकों के साथ पॉइंट टेबल में आठवें स्थान पे है और पंजाब किंग्स का net run rate minus zero दशमलव तीन तीन सात है, जो कि काफ़ी खराब नेट रन रेट है। और यहाँ पर से पंजाब किंग्स को प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए ग्यारह में से कम से कम सात मैच को जीतना पड़ेगा, तभी पंजाब किंग्स प्लेऑफ में जा पाएगी। इसके बाद पॉइंट टेबल में सातवें स्थान पे है आईपीएल में आज के मैच में हारने वाली टीम यानी कि दिल्ली कैपिटल्स की टीम और दिल्ली कैपिटल्स ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल चार मैच खेले, जहां पे सिर्फ और सिर्फ एक मैच में ही दिल्ली कैपिटल्स को जीत मिली और तीन मैचों में दिल्ली कैपिटल्स को हार का सामना करना पड़ा। तो अभी दिल्ली कैपिटल्स की टीम टोटल चार में से एक मैच जीतने और तीन मैच हारने के चलते दो अंकों के साथ पॉइंट्स टेबल में सातवें पायदान पे है और दिल्ली कैपिटल्स का net run rate minus zero दशमलव तीन तीन जीरो है और आज दिल्ली कैपिटल्स की टीम कोलकाता नाइट राइडर्स से हार गई और अब यहां से दिल्ली कैपिटल्स को प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए दस में से कम से कम सात और मैच को जीतना पड़ेगा, तभी डीसी की टीम आईपीएल के प्लेऑफ में जा पाएगी। वहीं पॉइंट टेबल में अगले पायदान पे है सनराइजर्स हैदराबाद की टीम और एसआरएच ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल तीन मैच खेले, जहां पे सिर्फ एक मैच में सनराइजर्स हैदराबाद को जीत मिला और दो मैचों में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो अभी एसआरएच की टीम टोटल तीन में से एक मैच जीतने के चलते दो अंक बना चुकी है और सनराइजर्स हैदराबाद का net run rate plus zero दशमलव दो जीरो चार है और यहाँ पर से एसआरएच को प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए ग्यारह में से कम से कम सात मैच को जीतना पड़ेगा, तभी एसआरएच की टीम प्लेऑफ में जा पाएगी। वहीं पॉइंट टेबल में अगले पोजीशन पे है शुभमन गिल की कप्तानी वाली यानी कि गुजरात टाइटंस की टीम और गुजरात टाइटंस ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल तीन मैच खेले, जहां पे दो मैचों में गुजरात टाइटंस को काफ़ी शानदार जीत मिला और सिर्फ एक मैच में इनको चेन्नई सुपर किंग्स ने हराया था। तो अभी गुजरात टाइटंस की टीम टोटल तीन में से दो मैच जीतने और एक मैच हारने के चलते पॉइंट टेबल में चार अंक बना चुकी है और गुजरात टाइटंस का net run rate minus zero दशमलव सात तीन आठ है, जो कि काफ़ी खराब नेट रन रेट है। तो गुजरात की टीम आने वाले मैचों में नेट रन रेट पे काम करना चाहेगी। वहीं पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पे है केएल राहुल की कप्तानी वाली यानी कि लखनऊ सुपर जायंट की टीम और लखनऊ सुपर जायंट ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल तीन मैच खेले, जहां पे दो मैचों में लखनऊ सुपर जायंट को काफी बढ़िया जीत मिला और सिर्फ पहले मैच में ये टीम हारी थी। तो अभी लखनऊ सुपर जायंट की टीम टोटल तीन में से दो मैच जीतने और सिर्फ एक मैच हारने के चलते चार अंकों के साथ पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पे है और लखनऊ सुपर जायंट का नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव चार आठ तीन है, जो कि काफ़ी बढ़िया नेट रन रेट है और लखनऊ की टीम पिछले दोनों मैचों में बैक टू बैक शानदार जीत दर्ज कर चुकी है। इसके बाद पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पे है डिफेंडिंग चैंपियन और ऋतुराज गायकवाड़ की कप्तानी वाली यानी कि पांच बार की विजेता चेन्नई सुपर किंग्स की टीम और चेन्नई सुपर किंग्स ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल तीन मैच खेले, जहां पे दो मैचों में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम को काफी शानदार जीत मिला और एक मैच में सीएसके की टीम दिल्ली कैपिटल्स के हाथों हार गई थी। तो अभी चेन्नई सुपर किंग्स टोटल तीन में से दो मैच जीतने और सिर्फ एक मैच हारने के चलते चार अंक के साथ पॉइंट टेबल में तीसरे पायदान पे है और चेन्नई सुपर किंग्स का नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव नौ सात छः है, जो कि काफी बढ़िया नेट रन रेट है। वहीं पॉइंट टेबल में अगले पायदान पे आईपीएल इतिहास की पहली चैंपियन और संजू सैमसन की कप्तानी वाली यानी कि राजस्थान रॉयल्स की टीम और राजस्थान रॉयल्स ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल तीन मैच खेले और तीन के तीनों मैचों में ये टीम बैक टू बैक जीती, यानी कि राजस्थान रॉयल्स पूरी तरीके से अजेय है। तो अभी राजस्थान रॉयल्स की टीम तीन में से तीन मैच जीतने के चलते पॉइंट्स टेबल में छह अंक बना चुकी है और राजस्थान रॉयल्स का नेट रन रेट प्लस एक दशमलव दो चार नौ है, जो कि बहुत ही शानदार नेट रन रेट है और राजस्थान की टीम करंटली पॉइंट टेबल में बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन कंडीशन में है। वहीं पॉइंट टेबल में सबसे टॉप यानी कि शिखर पे है आज के मैच की विनर और दो बार की विजेता यानी कि श्रेयस अय्यर की कप्तानी वाली कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम और कोलकाता नाइट राइडर्स ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल तीन मैच खेले और तीन के तीनों मैचों में back to back Kolkata Knight Riders को शानदार जीत मिला। तो अभी कोलकाता नाइट राइडर्स टोटल तीन में से तीन मैच जीतने के चलते छह अंक के साथ पॉइंट टेबल में सबसे टॉप यानी कि शिखर पे काबिज है और कोलकाता नाइट राइडर्स का नेट रन रेट प्लस एक दशमलव तीन जीरो जीरो है, जो कि काफ़ी बढ़िया नेट रन रेट है। और आज दिल्ली कैपिटल्स को हराने के बाद केकेआर की टीम आईपीएल के पॉइंट टेबल में शिखर पे पहुंच चुकी है। तो ये था IPL 2024 में आज का नया point table. Purple cap orange cap के बारे में बात करें तो ऑरेंज कैप विराट कोहली के पास है, जो कि चार मैचों में 203 रन बना चुके हैं और पर्पल कैप मुस्ताफिजुर रहमान के पास है, जो कि तीन मैच में सात विकेट ले चुके हैं। तो ये था आईपीएल का नया point table. Purple cap orange cap से जुड़ी सभी जानकारी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आईपीएल मैचों के प्रेडिक्शन के लिए टोनी भाई के साथ कॉन्टैक्ट करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।